CSS की इस वीडियो के अंदर मैं आपको व्हाइट स्पेस वैल्यूज के बारे में बताऊंगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हमारे पास ये एक वेब पेज को अच्छा लुक देने के लिए। वीडियो हो सकता है 10-12 मिनट तक चले जाए, लेकिन काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो without wasting any time directly हम लोग जंप करते हैं अपने सेशन की तरफ। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। एक बार जरूर प्लेलिस्ट सेक्शन में जाए और चेक करें, वहां पे मैंने आपको game development, JavaScript, PHP tutorial, WhatsApp की तरह चैट एप्लीकेशन, गूगल का वेबसाइट कैसे बनाना है, गूगल की तरह सर्च इंजन, वो ऑलरेडी मैं आपको बना के दिखा चुका हूं। सो, मैं आ गया अपने फोल्डर में। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मैंने एक फाइल क्रिएट कर रखा है जिसका नाम है व्हाइट स्पेस, और मैंने मैक्सिमम काम पहले से करके रखा हुआ है, डिव वगैरह बना के रखे हैं, बॉर्डर वगैरह लगा के रखे हुए हैं, ठीक है। यहाँ पे अगर आप नोटिस करो, अगर मैं आपको जूम करके चेक कर रहा हूं तो ये जो स्पेसेस है ना एक्स्ट्रा, इसको हम लोग व्हाइट स्पेस कहते हैं। नो डाउट मैंने आपको रैपिंग वगैरह, वर्ड रैप वगैरह पढ़ा रखा है, उसके अंदर मैंने थोड़ा बहुत सॉल्यूशन आपको दिया था, लेकिन स्टिल CSS हमें बहुत सारे वैल्यूज प्रोवाइड करता है, यहाँ पे प्रॉपर्टीज देता है जिससे हम इस व्हाइट स्पेस को अपने तरीके से निपट सके, ठीक है। तो आज के वीडियो के अंदर हम लोग यही देखने वाले हैं। अब इसके थ्योरी को समझना पड़ेगा प्रैक्टिकली करने से पहले कि क्या इसके वैल्यूज हैं, क्या क्या हमें अलाउ करता है CSS करने के लिए। तो डायरेक्टली हम लोग जंप करते हैं पहले प्रेजेंटेशन की तरफ और उसको समझने के बाद हम लोग जंप करेंगे प्रैक्टिकल की तरफ। Whitespace property, अब यहाँ पे ना व्हाइट स्पेस के बहुत सारे वैल्यूज है, ठीक है। कौन कौन सी वैल्यूज है हमारे पास करंटली, जब मैं ये tutorial बना रहा हूं तब तक हमारे पास CSS के 5 वैल्यूज है व्हाइट स्पेस को लेके। पहला है हमारे पास नॉर्मल, जिसको लगाओ ना लगाओ एक ही बात है। उसके बाद है हमारे पास नो रैप, ठीक है। फिर है हमारे पास प्री, उसके बाद है प्री लाइन, और प्री उसके बाद है हमारे पास प्री रैप, ठीक है। Normal, no wrap, pre, pre line, pre wrap. इसके बारे में समझते हैं हम लोग डायग्राम के जरिए कि ये क्या चीज है। अब देखिए, अगर आप नॉर्मल लगा के रखेंगे तो जो आपका टेक्स्ट जैसा दिख रहा है एज इट इज वैसा ही रहेगा स्क्रीन के ऊपर, मॉनिटर के ऊपर कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। लेकिन अगर हम बात करते हैं यहाँ पे नो रैप की, तो वो रैपिंग नहीं करेगा और जो भी आपका एक्स्ट्रा कंटेंट था ना वो ओवरफ्लो कर जाएगा और डॉक्यूमेंट से बाहर निकल जाएगा, ठीक है। नो डाउट आप इसको ओवरफ्लो हिडन करके भी सही कर सकते हो, जो कि मैंने आपको सिखा रखा है। फिर वो सिर्फ पेंटिंग या फिर ये ए उठा लेगा एंड का, बाकी सारा कंटेंट आपका गायब कर देगा, ठीक है। ये कुछ इस तरीके से नो रैप काम करता है। अब बात करते हैं यहाँ पे प्री की, तो देखिए जो प्री है ना वो एज इट इज काम करता है, जो कि HTML में आपका प्री टैग काम करता है। ये एज इट इज वो टेक्स्ट शो करेगा जो आपने कोड किया होगा, एग्जैक्टली वैसा ही शो कर देगा। आपको मालूम होगा HTML में अगर हमें किसी लाइन को न्यू लाइन पे लेके आना है टेक्स्ट को, तो हमें ब्रेक लगाना पड़ता है, लाइन ब्रेक BR tag के जरिए, तब जा करके हमारा कोई चीज न्यू लाइन में आता है। लेकिन इस केस में मैं प्री वैल्यू यूज करूंगा और ये एज इट इज HTML का काम करेगा और हमें कोई भी BR नहीं लगाना पड़ेगा।
यहाँ पे हम एक एंटर मार देंगे, हमारा आउटपुट में एंटर शो करेगा और वो न्यू लाइन पे आ जाएगा। यहाँ पे एंटर किया, यहाँ पे एंटर किया तो तीनों लाइन हमारी न्यू लाइन पे शिफ्ट हो जाएंगी, ठीक है। एचटीएमएल में एक और चीज है कि हम एक से ज्यादा स्पेस नहीं दे सकते, व्हाइट स्पेस। अगर हमें ऐसी रिक्वायरमेंट है तो हमारे पास अलाइनमेंट्स है या फिर and NBSP non breakable space, अगर हम वो लगा देंगे यहाँ पे पांच छह बार तो इतना स्पेस आएगा। प्री टैग लगाने के बाद हमें ऐसा कुछ नहीं करना है, स्पेस बार दबाते रहो, जितने स्पेस आपने दिए होंगे एज इट इज वो शो कर देगा, ठीक है। अब इसमें मल्टीपल स्पेसेस भी है, इसमें नो रैप वर्क करता है और ये एज इट इज शो करेगा, ठीक है। नेक्स्ट अगर बात करूं तो यहां पे हमारे पास प्री लाइन है। प्री लाइन क्या करेगा, सिंगल व्हाइट स्पेस कैरेक्टर रखेगा, मतलब अगर आप बहुत सारे स्पेसेस दोगे तो ये उसको पिक नहीं करता है। बाकी सारी चीजें नॉर्मल है जो मैंने आपको प्री के बारे में बताया, एज इट इज यहां पे भी वो अप्लाई होगा, नो रैप वगैरह यहां पे भी काम करता है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो यहां पे होता है हमारे पास प्री रैप, ठीक है, व्हाइट स्पेस प्री रैप। पहला प्री किया, उसके बाद हमने प्री लाइन किया, अब हम बात कर रहे हैं प्री रैप का। यहां पे ये मल्टीपल स्पेसेस को उठाएगा, एंटर करोगे वो काम करेगा, लेकिन नो रैप काम नहीं करेगा। नो रैप कौन सा वाला, ये वाला, ये कुछ ऐसा काम नहीं करने वाला है इसके अंदर, ठीक है। तो डायरेक्टली समझते हैं हम लोग इसको प्रैक्टिकल के जरिए कि कैसे इसको हम लोग इंप्लीमेंट कर सकते हैं, ठीक है। मैं आ गया अपने फोल्डर पे, यहाँ पे मैंने एक फाइल क्रिएट कर रखा है व्हाइट स्पेस नाम से, जिसको मैं ऑलरेडी रन करके आप लोगों को दिखा चुका हूं। मैंने सिंपली इस पर राइट क्लिक किया और इसको open with Sublime text editor कर रहा हूं। आपके पास जो टेक्स्ट एडिटर हो आप उसके अंदर काम करें, ठीक है। जूम कर देता हूं आप लोगों के लिए यहाँ पे, आई थिंक इतना जूम सफिशिएंट है। और यहां पे मैंने क्या किया, यहां पे दिखा मैंने व्हाइट स्पेस नॉर्मल और सेव किया। नॉर्मल का होना ना होना एक ही बात है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा आपके डॉक्यूमेंट पे, ठीक है। इसके बाद यहां पे मैंने सेकंड वैल्यू का अपना अप्लाई किया, यहां पे नो रैप, सेव किया तो जो भी एडिशनल वैल्यूज हैं वो साइड में चले जाएंगे और आपके पास क्या होगा, कुछ ऐसा एरिया आ जाएगा स्क्रॉल करने के लिए। आप इसको बीआर लगा के सही कर सकते हो, आपकी मर्जी है। अब अगर मैं चाहूं तो इसको मैं ओवरफ्लो हिडन के जरिए भी सही कर सकता हूं। जैसे कि मैंने किया ओवरफ्लो हिडन, सेव किया, डॉक्यूमेंट पे आए और रिफ्रेश किया, सी दिस, ओवरफ्लो हिडन के कारण जो भी एडिशनल चीजें थी वो गायब हो गई, ठीक है। तो ओवरफ्लो हिडन को मैं करंटली यहां से हटा रहा हूं।
और सेव करके दोबारा आपको चेक करा दूं, कुछ ऐसा है, ठीक है। अब मैं नो रैप के जरिए, नो रैप में क्या होता है बेसिकली पूरी लाइन एक ही लाइन में आ जाता है और ओवरफ्लो कर जाता है, ठीक। अब मैं यहां पे कहता हूं इसको प्री और मैंने सेव किया, एज इट इज शो करेगा, नो रैप काम करता है, मल्टीपल स्पेसेस को उठाता है। तो अगर मैं सेव करके चेक कर रहा हूं तो आप बोलोगे चलो एज इट इज तो काम कर गया वो ठीक है, यहां पे और ऊपर स्पेस आ गया वो कैसे हुआ? तो उसका फंडा यह है हमारे पास, क्योंकि यहाँ पे हमने कुछ स्पेस दे रखा है, एक वो प्रॉब्लम है। दूसरा हमने यहाँ पे कुछ गैप दे रखे है, अगर मैं उसको हटा दूं ना और सेव कर दूं तो वो स्पेस हट जाएगा। सिमिलरली मुझे सबके तरफ से स्पेस हटाने पड़ेंगे हर एक को, तो एज इट इज जो आप लिखोगे ना वो ऐसा ही काम करेगा। अगर मैं तीन वर्ड के बाद एंटर मार दूं और फिर तीन वर्ड के बाद एंटर मार दूं बिना बी आर के, सेव करूं, तो ये एंटर भी हमें शो होने वाला है। सी दिस, जो आप लिखोगे जैसा आप लिखोगे ये काम करेगा, ठीक है। ये रहा हमारा प्री। अब बात करते हैं यहां पे हम लोग प्री लाइन की, ठीक। तो मैंने यहां पे प्री लाइन लिखा और इससे पहले मैं आपको प्री के बारे में एक चीज और चेक करा देता हूं। मैंने सेव किया, डॉक्यूमेंट पे आके रिफ्रेश किया, यहां पे मैं इसको मल्टीपल स्पेसेस दे रहा हूं बहुत ही सारे, और मैंने उसको सेव किया। यहां पे आके रिफ्रेश करता हूं, सी दिस मल्टीपल स्पेसेस अप्लाई होते हैं प्री के अंदर बहुत ही इजीली। अब मैंने क्या किया, उसको प्री लाइन कर दिया, ठीक है। मैंने प्री लाइन दिया और सेव किया। प्री लाइन में सिंगल स्पेस होता है, white space character, see this single space रहेगा और बाकी सारा एज इट इज आपका काम करेगा, ठीक है। मल्टीपल स्पेसेस को ये पिक नहीं करता। प्री रैप की अगर मैं बात करूं, मैंने इसको सेव किया और रिफ्रेश किया, अगेन पहले की तरह हो गया और एज इट इज मल्टीपल लाइनें उठाएगा, जो आपने लिखा है वो काम करेगा, लेकिन नो रैप फंक्शन यहां पे काम नहीं करने वाला। जैसे कि आप इसको नो रैप के जरिए काम नहीं करा सकते। समथिंग लाइक अगर मैं यहां से स्पेसेस हटा दूं और सारा कुछ एक लाइन में ले आऊं, सी दिस, नॉर्मल लेके आ रहा हूं मैं सारे कुछ को एक ही लाइन में, तो देखना ये बहुत ही अजीबोगरीब तरीके से काम करेगा। चलिए मैं सारा कुछ यहां पे करता हूं फटाफट से और उसके बाद आपको दिखाता हूं। सेव किया, इस, इतने को ही चेक करके हम लोग देख लेते हैं क्या असर होता है इससे। सी दिस, अगर मैं सारा कुछ कर दूं तो ये नॉर्मल तरीके से नो रैप होना चाहिए, लेकिन नहीं होगा। चलो मैंने सारा कुछ कर दिया, ये ओवरफ्लो कर जाना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं होगा, ये नॉर्मल तरीके से काम करेगा, ठीक। तो कुछ इस तरीके से हम इन सबको यूज करते हैं जहां भी हमें जिस चीज की रिक्वायरमेंट होती है उसको। ये हमें बहुत ज्यादा हेल्प करने वाला है जब मैं आपको कुछ दिनों के अंदर एक डिजाइन बना के दिखाऊंगा कंप्लीट, जो कि मोबाइल के ऊपर भी अच्छा दिखे, टैबलेट के ऊपर भी दिखे, कंप्यूटर पर दिखे, हर जगह अच्छा दिखेगा वो, डोंट वरी, ठीक है।
तो आज के लेक्चर के लिए तो इतना ही था। मैं उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ चुका होगा और ये वीडियो पसंद आया होगा। एक बार जरूर प्लेलिस्ट सेक्शन में जाए और चेक करें, वहां पे मैंने आपको game development, JavaScript, PHP tutorial, WhatsApp की तरह चैट एप्लीकेशन, गूगल का वेबसाइट कैसे बनाना है, गूगल की तरह सर्च इंजन, वो ऑलरेडी मैं आपको बना के दिखा चुका हूं। मैं उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और अगर अच्छा लगा है तो लाइक करें, कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर दें। चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching guys.